Spider plant एक बहुत ही खूबसूरत हाउस प्लांट है। इसे किसी भी अतिरिक्त देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है। यह देखने में जितना खूबसूरत है, उतने ही इसके फायदे भी हैं। यह हमारे घर की खूबसूरती को तो बढ़ाता ही है, साथ में अशुद्ध वायु को भी शुद्ध करता है। इस प्लांट की ये जो लंबी पत्तियां गमले से बाहर निकली हुई हैं, बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। रेनी सीजन से लेकर विंटर तक ये प्लांट बहुत आराम से ग्रो करता है, लेकिन समर सीजन में इसे थोड़ी बहुत देखभाल की ज़रूरत होती है। आपको इस वीडियो में Spider plant के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। साथ में मैं आपको यह भी बताऊंगी कि इसे कितनी आसानी से ग्रो किया जा सकता है। Welcome to my channel lots in pots gardening with me. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर कीजिए। Spider plant का बॉटनिकल नेम Chlorophytum comosum है। इसे एयर प्लांट, रिबन प्लांट नाम से भी जाना जाता है। यह एक सब ट्रॉपिकल नेटिव प्लांट है। अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया जैसे कॉन्टिनेंट्स में ये प्लांट पाया जाता है। इस पर फ्लावरिंग भी होती है, सीड्स भी बनते हैं। यह एक एस्पेरेगस प्रजाति का पौधा है। इसके साथ ही यह एक नेचुरल एयर प्योरीफायर भी है। यह हवा में मौजूद toxic gases like carbon monoxide, xylene, carbon dioxide जैसी गैसों को एब्जॉर्ब कर लेता है और आसपास के वातावरण को शुद्ध बनाता है। Spider plant के लिए पॉटिंग मिक्स तैयार करने के लिए 50% गार्डन soil, 30% कोकोपिट और 20% कोई भी फर्टिलाइज़र लाइक वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर से बना हुआ फर्टिलाइज़र हम ले सकते हैं। इन तीनों को आपस में अच्छे से मिलाकर पॉटिंग मिक्स तैयार कर सकते हैं। Spider plant को ब्राइट सनलाइट पसंद है। अगर आप इसे एज अ इंडोर प्लांट रख रहे हैं तो विंडो के पास रखें और अगर आप इसे एज अ आउटडोर प्लांट रख रहे हैं तो ध्यान रखें कि मॉर्निंग से टू फोर आवर्स की सनलाइट इसके लिए इनफ है। ये प्लांट कई दिनों तक बिना पानी के सरवाइव कर सकता है, इसीलिए पानी देने से पहले इसकी पॉट की soil को चेक कर लीजिए। अगर वो सूखी हो तभी पानी दीजिए। Spider plant में छोटे-छोटे पप्स निकले हुए होते हैं जिन्हें हम स्पाइडरेट्स कहते हैं।
इनसे न्यू बेबी प्लांट्स को ग्रो करना बहुत इजी होता है। इन्हें हम soil में और water दोनों में ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं, जिसे हम आगे के वीडियो में देखेंगे। मैंने यहाँ पर मदर प्लांट में से एक पप को कट कर लिया है और इससे अब मैं आराम से एक नया प्लांट ग्रो कर लूँगी। अगर आप इसकी बैक साइड में देखेंगे तो आपको ये छोटी-छोटी सी रूट्स निकली हुई दिखाई देंगी। आप देखिए इसको ध्यान से तो आपको ये दिखाई दे रही होंगी। ये इस तरीके की ये रूट्स निकली हुई होती हैं, इसीलिए इसको soil में और water दोनों में आराम से ग्रो किया जा सकता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये कप लिया है और इसको एक्रेलिक पेंट करके अच्छे से सुखा दिया है। तो इसको हम एज अ पॉटर यूज़ करेंगे। इसके बाद हमें soil मिक्स तैयार करना है, जिसके लिए मैंने 50% यहाँ पर गार्डन soil ली है, 30% कोकोपिट लिया है और 20% यहाँ पर मैंने फर्टिलाइज़र लिया है और इसको अब अच्छे से मिक्स कर देंगे। पॉटिंग मिक्स को पॉटर में हमने फिल कर लिया है। अब ये पॉट तैयार है Spider plant को लगाने के लिए। इसमें मैंने थोड़ा सा स्पेस दिया और इसको यहाँ पर रख दिया है। अब मैं यहाँ पर एक्स्ट्रा थोड़ी सी soil इसके चारों तरफ डाल दूंगी। तो चारों तरफ से हम इसमें soil डाल लेंगे। इस तरीके से हमने इस प्लांट को अपने कप में लगा के तैयार कर लिया है। आप देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो इसमें टाइम टाइम पर हम इसमें पानी देते रहेंगे। जब भी हमें इसकी soil सूखी हुई दिखाई दे हम इसमें पानी डाल देंगे। और इस तरीके से ये 15 डेज़ में अच्छे से इसकी रूट्स डेवलप हो जाएंगी और आपको ऊपर प्लांट में ग्रोथ होती हुई दिखाई देने लगेगी। जब ये प्लांट ग्रो हो जाएगा तो इसमें से न्यू लीव्स आना स्टार्ट हो जाएंगी, तब ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा ये।